तो दोस्तों अगला टॉपिक है इंस्टॉलेशन और आईडी के बारे में। ठीक है, मैं आपको बताऊंगा कि पाइथन को कैसे इंस्टॉल करना है, कौन सी पॉपुलर आईडी है जिसके अंदर हम काम कर सकते हैं। आईडी का मतलब होता है इंटीग्रेटेड डेवलपमेंट एनवायरनमेंट। ठीक है, इंटीग्रेटेड डेवलपमेंट एनवायरनमेंट क्या होता है? एक तरह का सॉफ्टवेयर होता है जिसके अंदर हम अपना कोड लिखते हैं। ठीक है, कोड लिखते हैं और उसके अंदर कुछ टूल्स रहते हैं, रन डिबग करने के टूल्स हो गए, इंस्पेक्ट करने के टूल्स हो गए, वेरिएबल्स को देख सकते हैं। ठीक है, तो जो पॉपुलर आईडी है पाइथन की जिसके अंदर हम ये कोड है जो एग्जीक्यूट करवा सकते हैं, वो कौन सी पॉपुलर आईडी है, ठीक है, उसके बारे में मैं आपको बताऊंगा। सबसे पहले हम इंस्टॉलेशन के लिए जाते हैं कि पाइथन को कैसे इंस्टॉल किया जा सकता है। ऑफिशियल वेबसाइट पर जाऊंगा, ठीक है, वहाँ पर डाउनलोड का ऑप्शन है। यहाँ पर पाइथन 3.12.1 ये इसका लेटेस्ट वर्जन है। यहाँ पर इसने ऑटोमेटिकली डिटेक्ट कर लिया मेरा कौन सा OS है। आपके केस में हो सकता है आप लिनक्स पे काम कर रहे हो या हो सकता है मैक पे काम कर रहे हो। ऐसे ही मैं विंडोज़ पे काम कर रहा हूँ, तो वैसे ही मैं पाइथन को डाउनलोड करूँगा। पाइथन को डाउनलोड कर लेते हैं। ठीक है, डेस्कटॉप पे जाएंगे, इसके ऊपर डबल क्लिक करेंगे। ठीक है, आपने इंस्टॉल करते हुए ये दोनों ऑप्शन को टिक करना है। ठीक है, with admin privileges while installing py.exe और add python.exe to the path. ठीक है, उसके बाद इंस्टॉल now button पे आप क्लिक कर देंगे, इसको येस करेंगे तो ये सेटअप इंस्टॉलेशन का प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा। देखो, पाइथन का प्रोग्राम एग्जीक्यूट करने के लिए हमें पाइथन का एनवायरनमेंट सेटअप करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ठीक है, इस प्रोसेस से हम अपने सिस्टम के अंदर पाइथन का एनवायरनमेंट इंस्टॉल करेंगे, पाइथन इंस्टॉल करेंगे। ठीक है, और उसके बाद में हम अपना कोड एग्जीक्यूट करने के लिए हम पाइथन की आईडी इंस्टॉल करेंगे। ठीक है, सेटअप वाज सक्सेसफुल, यहाँ पर सेटअप इंस्टॉल हो गया। इसके ऊपर में आप क्लिक करेंगे, येस करेंगे और इसको आप क्लोज़ कर देंगे। ठीक है, इसको क्लोज़ करने के बाद अपनी कमांड लाइन पे जाएंगे। ठीक है, यहाँ पर लिखेंगे पाइथन। ठीक है, यहाँ पर इसने बता दिया पाइथन 3.12.1। ठीक है, इसका मतलब पाइथन आपके यहाँ पर आपके सिस्टम में इंस्टॉल हो चुका है। ठीक है, अब सेकंड ऑप्शन है आपके पास कि कौन सी आईडी आपको इंस्टॉल करनी चाहिए। ठीक है, पाइथन की वैसे काफ़ी आईडीज़ अवेलेबल है मार्केट में, जैसे एक्लिप्स हो गया, ठीक है, और सबलाइम टेक्स्ट के अंदर भी आप इंस्टॉल कर सकते हो। ठीक है, VS code के साथ भी आप पाइथन इंस्टॉल कर सकते हो। बट जो मेरी फेवरेट आईडी है और काफ़ी पॉपुलर आईडी है वो है PyCharm। ठीक है, अब हम PyCharm install करेंगे। ठीक है, PyCharm को इंस्टॉल करने के लिए देखिए दो तरह की PyCharm की IDs available हैं। ठीक है, एक है प्रोफेशनल्स के लिए, एक है कम्युनिटी एडिशन, ठीक है। जो हम इंस्टॉल करेंगे वो कम्युनिटी एडिशन इंस्टॉल करेंगे because it is free of cost and it is an open source, ठीक है। ये फ्री है और ये ओपन सोर्स है। डाउनलोड पे क्लिक करेंगे और PyCharm downloading start हो चुकी है, ठीक है दोस्तों। तो हम 1 मिनट के लिए वेट करेंगे। देखो PyCharm community edition download हो गया है। अब हम जाएंगे डेस्कटॉप पे, इस पर डबल क्लिक करेंगे, PyCharm पे डबल क्लिक करना है, येस करना है। जो भी ऑप्शन आपको दिखा रहा है उसके साथ में आपको जाना है। अगर आपको डेस्कटॉप पे शॉर्टकट चाहिए तो आप इसको क्लिक करेंगे, पिक करेंगे, उसके बाद में नेक्स्ट, इंस्टॉल। तो पूरा का पूरा सेटअप काफ़ी इजी है इसको इंस्टॉल करना। जो जो ऑप्शंस आपको दिखाता जाएगा आपने नेक्स्ट नेक्स्ट करते जाना है। देखिए PyCharm community edition आपके सिस्टम पे सक्सेसफुली इंस्टॉल हो चुका होगा, ठीक है। उसके बाद में आप फिनिश क्लिक करेंगे, ठीक है। ये PyCharm आपके पास इंस्टॉल हो गया है। आप डबल क्लिक करेंगे फर्स्ट टाइम PyCharm, आप इसको टर्म्स एंड कंडीशंस को जो भी प्राइवेसी पॉलिसी है आप इसको पढ़ लेना अगर आपके पास टाइम है तो। आप इस पर क्लिक करके next, continue, do not send, it is up to you, ठीक है। उसके बाद में आप न्यू प्रोजेक्ट क्रिएट करना है। यहाँ पर आपको पाइथन का इंटरप्रेटर सेलेक्ट करना है। मेरे केस में 3.1.2 था तो मैंने ये सेलेक्ट कर लिया, ठीक है। पाइथन प्रोजेक्ट का नाम यहाँ पर मैं डेमो दे रहा हूँ। क्रिएट करेंगे सबसे पहले क्रिएट करने से बाद हम चेक करेंगे कि सिस्टम में पाइथन और प्रॉपरली इंस्टॉल हो चुका है और ये आईडी के साथ में पाइथन इंटीग्रेट हो चुका है या नहीं। अगर ये आपको माइक्रोसॉफ्ट डिफेंडर कॉन्फ़िगरेशन का कुछ एरर दिखा रहा है तो आप इसको ऑटोमेटिकली फिक्स भी कर सकते हैं। अगर आपके केस में नहीं दिखा रहा है तो कोई प्रॉब्लम नहीं। तो सबसे पहले हम यहाँ जाकर एक नई फाइल क्रिएट करेंगे जिसका नाम होगा main.py, ठीक है। main.py में हम चेक करेंगे कि क्या पाइथन इंस्टॉल हो गया है। ये इसका सिंटेक्स है। यहाँ पर हम क्लिक करेंगे रन पे, हेलो वर्ल्ड प्रिंट हो गया। इसका मतलब ये आईडी काम कर रही है और पाइथन इसके ऊपर इसमें सक्सेसफुली इंस्टॉल हो चुका है। तो कंग्रेचुलेशन दोस्तों, फर्स्ट माइलस्टोन हमने कवर कर लिया है जिसमें हमने इंस्टॉलेशन ऑफ पाइथन के बारे में देखा और आईडी सेलेक्ट करने के लिए हम आईडी को इंस्टॉलेशन के बारे में भी देखा, ठीक है। और उसको हमने पाइथन के साथ में इंटीग्रेट भी कर दिया और हमारी पाइथन हमारे आईडी के अंदर में सक्सेसफुली काम कर रही है।